नमस्कार, जनता के लिए जनता की आवाज़, Janta samachar में आपका स्वागत है। आइए चलते हैं खबरों की ओर।
सतना जिले में मैहर के पास जीतनगर में एक भीषण सड़क हादसे में दंपति और उनके बेटा बेटी की मौत हो गई। दंपति और बेटी की मौत घटनास्थल पर जबकि बेटे की मौत जबलपुर ले जाने के दौरान हुई। मैहर स्थित उपाध्याय मोबाइल के संचालक सत्यम उपाध्याय, पत्नी मेनका, 10 साल की बेटी ईशानी और 8 साल के बेटे स्नेह ने साथ सतना से वापस मैहर लौट रहे थे, तभी जीतनगर में ट्रक ने उनके कार को टक्कर मार दी और करीब 50 फीट तक घसीटता ले गया। घटना बुधवार रात साढ़े ग्यारह बजे की है। बताया जा रहा है कि टायर फटने के बाद ट्रक रुका। स्थानीय लोगों ने कार के अंदर फंसे परिवार को बाहर निकाला, लेकिन तब तक सत्यम, मेनका और ईशानी की मौत हो चुकी थी। SDOP हिमाली सोनी मौके पर पहुंची और गंभीर रूप से घायल स्नेह को सतना भेजा। उधर हादसे के बाद ट्रक ड्राइवर को थोड़ी देर बाद पुलिस ने पकड़ लिया। वह दुर्घटना स्थल पर ही झाड़ियों के पीछे छिपा बैठा था। बताया जा रहा है कि सत्यम परिवार के साथ सतना में घूमने और शॉपिंग करने आए थे। बताया जाता है कि बुधवार को मैहर में बाजार बंद रहता है। कटनी रोड पर उपाध्याय मोबाइल के नाम से दुकान चलाने वाले सत्यम बाजार बंद होने के चलते परिवार को घुमाने और शॉपिंग कराने के लिए सतना लेकर आए थे। जीतनगर के पास जहां यह हादसा हुआ है, वहां यू टर्न है, जिसके कारण आए दिन वहां हादसे होते रहते हैं।
हम दिखाते रहें लगातार खबरें, इसलिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन की बटन को दबाना ना भूलें।
आप देख रहे हैं जनता के लिए जनता की आवाज़, Janta samachar. अन्य खबरों के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करें।